महादेव जी तुमसे कहते हैं, तयार हो जाओ मेरे बच्चे, क्योंकि यह सप्ताह तुम्हारे और तुम्हारे परिवार के लिए एक चमतकारी सप्ताह होने जा रहा है। सोमवार से रविवार तक जीवन बदलने वाले आशीरवाद और चमतकारों के लिए तैयार हो जाए जो आपके दुश्मनों को चौका देंगे और आपकी दुनिया को हिला देंगे अगर आप महादेव जी पर विश्वास करते हैं तो इस विडियो को लाइक करें भाग्यशाली संख्या 1111 इस वर्ष आप जो कुछ भी करेंगे वो फलने फूलने वाला है क्योंकि मैं ये सुनिश्चित करने जा रहा हूँ कि आप अपने रिष्टों, धन के मामलों, स्वास्थय और व्यावसाइक उद्यमों में आशीरवाद प्राप्त करें पहले जैसी शान्ती, खुशी और असाधारन कृपा से भर जाएगा विश्वास और कृतग्यता के साथ इन आशीरवादों के लिए तैयार रहें इसे प्राप्त करने के लिए 1111 टाइप करें महादेव जी कहते हैं, मेरे प्रियजनों, मैं चाहता हूँ कि तुम मुझ पर और मेरी शक्ती पर विश्वास करो आज, मैं आपके जीवन को जीवन बदलने वाले चमतकारों से भरने जा रहा हूँ केवल तभी जब आप मेरे दिव्य संदेश को अंत तक सुनेगे इसे छोड़ने की कोशिश न करी, नहीं तो आप किसी गंभीर मुसीबत में फन सकते हैं मेरे बच्चे, अपने वितमे धेर सारी सफलता, भरपूर प्यार और भरपूर आशीरवाद के लिए तयार हो जाए आप जीवित सबसे भागेशाली व्यक्ती की तरह महसूस करेंगे यहां तक कि जब चीजे कथिन लगती हैं, तब भी मैं आपके लिए दरवाजे खोलने जा रहा हूँ जिन्हें बंद नहीं किया जा सकता आपकी वित्तिय स्थिती एक चमतकारी बदलाव के कगार पर है आपके स्वास्थ्य में सुधार होगा और आप देखेंगे कि आपके पास अधिक पैसा आएगा चमतकारों और आशीरवादों की बारिश के लिए खुद को तयार रखें जैसे ही आप अपने जीवन के इस नए अध्याय में कदम रखते हैं जानले की अच्छी चीजे आने वाली हैं आप जीत के बाद जीत और सफलता के बाद सफलता के गवाव बनने वाले हैं शानदार खबरों, आशीरवाद, प्यार, उपचार और भगवान की विशेश देखभाल से भरे दिन के लिए खुद को तयार रखें आज का दिन आपके और आपके प्रियजनों के लिए समरिद्धी और आशीरवाद से भरा होने वाला है भाग्यशाली संख्या 888 मेरे अनमोल बच्चे, मैं चाहता हूँ कि आप इन शब्दों को जोर से कहें आज मैं उस प्यार, उपचार और आशीरवाद का स्वागत कर रहा हूँ जिसका मैं वास्तव में हकदार हूँ मेरा पूरा परिवार ठीक हो रहे हैं, भारी वित्तिय आशीरवाद ठीक उसी समय आएगा जब मुझे जरूरत होगी उन्हें मैं महादेव जी के नाम पर ये दावा कर रहा हूँ पुष्टी करने के लिए 888 टाइप करें महादेव जी कहते हैं, मैं स्वर्ग खोलने जा रहा हूँ और आपकी भूमी और आपके द्वारा किये जाने वाले कारियों पर आशीरवाद की वर्शा करूंगा आपका जीवन बहतर होता जाएगा और आपका प्रेम जीवन और करिय एक बार फिर से फलेगा फूलेगा आज मैं आपके जीवन को बदल रहा हूँ मैं आपके दुखों को खुशी से बदल रहा हूँ और आपको कम से ज्यादा पाने की और स्थानांतरित कर रहा हूँ चमतकारों, विजयों और बड़ी सफलताओं के मौसम के लिए तैयार रहें आप ये जानकर निश्चिन्थ हो सकते हैं कि आपका स्वास्थ्य, रिष्टे और विता बहाली की राह पर हैं मुझ पर भरोसा रखें और समझें कि मैं उन सफलताओं को लाने के लिए लगन से काम कर रहा हूँ जिनकी आपको जरूरत थी जब भी जीवन आपके सामने चुनोतियां पेश करें तो डेविड और गोलीत की प्रेरक कहानी के बारे में सोचें देविड को गोलीत की ताकत के बारे में सब कुछ जानने की जरूरत नहीं थी क्योंकि वो पहले से ही जानता था कि मैं कितना शक्तिशाली हूँ आज आप जिस चीज का सामना कर रहे हैं उसमें ऐसी कोई चीज नहीं है जो मुझ पर हावी हो सके जब तुम मेरी उपस्थिती में हो तो कोई भी बाधा बड़ी नहीं होती याद रखो मेरे प्यारे बच्चे तुम कभी अकेले नहीं हो मैं हमेशा यहां हूँ आप पर नजर रख रहा हूँ और आपको वे आशीरवाद देने के लिए अधक प्रयास कर रहा हूँ भाग्यशाली संख्या 555 में आपके परिवार सहित आपके लिए सफलता, प्रचुरता और अच्छा स्वास्थ्य भेज रहा हूँ मैं आपसे बस इतना चाहता हूँ कि आप मेरी योजना पर भरोसा रखी और विश्वास रखी कि मैं हमेशा आपके साथ हूँ यदि आप भगवान पर भरोसा करते हैं, तो 888 टाइप करें और इस वीडियो को उन साथ लोगों के साथ साज़्ा करें जो भगवान पर भरोसा करते हैं मेरे बच्चे, आपके जीवन के एक बिल्कुल नए अध्याय में आपका स्वागत है, एक विशेश चरण जो अनन संभावनाओं से भरा हुआ है मेरे पास आपके जीवन को पूरी तरह से बदलने की शक्ती है, मैं आपको वित्तिय संधर्षों से समरिद्धी और धन के जीवन में ले जाओंगा अपनी चिन्ताओं और दुखों को पीछे छोड़ दें, क्योंकि उनके स्थान पर मैं आपके लिए खुशी और समरिद्धी ला रहा हूँ क्षनभन गुर्च्छायाओं के विप्रीत मैं नहीं बदलता, मैं शाश्वत और अपरिवर्तनिय हूँ मैं लगातार आपके साथ हूँ, आपके रास्ते में आने वाले हर तुफान और परीक्षन में आपका मार्गदर्शन कर रहा हूँ हो सकता है, कि आपने अपने वित्व में असफलताओं का सामना किया हो या पैसा खो दिया हो, लिकिन मैं आपसे वादा करता हूँ कि आपके द्वारा खर्च किया गया प्रत्य एक रुपया कई गुना होकर आपके पास वापस आएगा आपका व्यवसाए, करिय या नौकरी यूही जीवित नहीं रहेगी वे फलेंगे फूलेगे, जिससे आपके वित्तिय कल्यान में उल्लेखनी या वृद्धी होगी मेरे प्रियजनों आपके लिए रोमांचक योजनाई काम कर रही हैं चाहे ये आपका सपनों का काम हो, पूरी तरह से संतुष्ट दायक शादी हो या आपकी कल्पना से परे सफलता हो, अगले तीन दिनों के लिए तयार हो जाए वे अत्यदिक परिवर्तन का समय होने जा रहे हैं चमतकार, आशीरवाद और सफलताएं सामने आएंगी जिससे आप परमात्मा से निकरने वाली अविश्वस्निय शक्ती और प्रेम से आश्चर्य चकेत हो जाएंगे आप अभिभूत महसूस करने से लेकर हर तरह से पूर्ण होने की और बढ़ने के कगार पर हैं आपकी कहानी बदल रही है और आप भाग्या और सोभाग्या की एक श्रिंखला का सामना करने वाले हैं अब आएए इन शब्दों को एक साथ कहें प्रिया भगवान मैं आपको चुनता हूँ मैं खुद को आपके सामने आत्मसमर्पन करता हूँ मैं आपकी क्षमा को स्वीकार करता हूँ और आपको अपना उचित स्थान लेने के लिए आमन्तरित करता हूँ मेरा जीवन मेरे उधार करता और भगवान के रूप में हमेशा याद रखें सबसे महत्वपूर्ण रिष्टा जो आप निभा सकते हैं वो मेरे भगवान महादेव जी के साथ है वो आपका उधार करता आपका मुक्तिदाता और आपका निरंतर साथी है बार बार दुख वो आपकी तूटन को सुधारेगा और सात्वना देगा आपके सबसे अंधाकार्मे क्षणों में भी वो आपका मार्गदर्शक प्रकाश बनेगा उस पर अपना भरोसा रखी और वो आपको कभी निराश नहीं करेगा महादेव जी उधार करता है टाइप करें और यदि आप महादेव जी से प्यार करते हैं तो हमारे चैनल को सबस्क्राइब करें महादेव जी कहते हैं प्रिया बच्चे मुझे पता है कि आप में से कई लोग तनाव ब्रम और नींद के बिना रातों का सामना कर रहे हैं मैं यहाँ आपके तनाव को सपष्टता से बदलने आया हूँ समझने के लिए आपका ब्रम और शान्तिपूर्ण नींद के लिए आपकी रातों की नींद हराम आने वाला सप्ता अविश्वस्निय चमतकारों, रोमान्चक समाचारों, महत्वपूर्ण सफलताओं और इससे भी अधिक आशीरवादों से भरा होने वाला है शिवपूरान में उन दस कोडियों की कहानी याद रखें जिने महादेव जी ने ठीक किया था उनमें से एक ही धन्यवाद कहने के लिए लोटा और महादेव जी ने उससे कहा उठ और जा तेरे विश्वास ने तुझे चंगा किया है ये कहानी हमें एक सशक्त सीख देती है जब आप कृतग्यता व्यक्त करते हैं तो आप अपने आपको और भी बड़े आशीरवाद के लिए खोल देते हैं आएए मैं चार बाते साज़ा करता हूँ जो महादेव जी चाहते हैं कि आप आज जाने 1. महादेव जी आपको ठीक करने की प्रक्रिया में है और आप पहले से कहीं अधिक मजबूत होकर उभरेंगे 2. महादेव जी की तैयारियों में जल्द बाजी न करें परिनाम प्रतीक्षा के लायक होंगे 3. ठीक इसी क्षंड, एक बड़ा चमतकार आपके पास आ रहे है 4. भगवान उन स्थितियों को हल करने के लिए सक्रिया रूप से काम कर रहे है जो आपको तनाव दे रही है इस सप्ताह अपने स्वास्थ्य, कार्या, व्यवसाय, रिष्टों और वितमे सकारात्मक बदलाव देखने के लिए तैयार हो जाए इस सप्ताह आपके जीवन में आश्चर्य जनक चीजें घटित होने वाली है आपके दिन आशीरवाद, उन्नयन और परिवर्तनों के मौसम में बदल रहे है अपने जीवन में कुछ अद्भूत के आगमन के लिए खुद को तैयार करें मैं यहां आपके साथ हूँ आपकी यात्रा में आपके हर कदम की रक्षा कर रहा हूँ जब तक मैं आपसे किया हर वादा पूरा नहीं कर लेता मैं आपका साथ नहीं छोड़ूंगा यह शब्द आपको आश्वस्त करते हैं कि जब आप आराम करते हैं तो भगवान की सुरक्षा और मार्गदर्शन स्थिर रहते हैं भाग्यशाली संख्या 888 मैं आपसे बस इतना चाहता हूँ कि मुझ पर विश्वास रखें और मेरे आशीरवाद को अपने जीवन में स्वतंत रूप से प्रवाहित होने दें मैं स्वर्गीय रोश्नी का पिता महादेव जी हूँ जो आपको प्राप्त होने वाले सभी अच्छे और उत्तम उपहार प्रदान करता हूँ इसे विश्वास और कृतग्यता के साथ प्राप्त करने के लिए 888 टाइप करें महादेव जी कहते हैं मैं घोशना करता हूँ कि इस सप्ताह का शेश भाग महानता द्वारा चिनित किया जाएगा महादेव जी आपके लिए उपचार, प्रचुर्ता, नए अवसर और आशिरवाद भेजने जा रहे हैं हो सकता है उन्होंने कहा हो कि आप ऐसा नहीं कर पाएंगे उन्होंने शायद कहा होगा कि आप इसके लायक नहीं हैं, हो सकता है कि उन्होंने आपको मेरा सर्वोत्तम प्राप्त करने से रोखने की कोशिश की हो लेकिन मेरे बच्चे ये जान लो, पदोननती और आशिरवाद सीधे मुझ से आते हैं मैंने तुमसे जो वादा किया है, उसे कोई छीन नहीं सकता, रोक नहीं सकता, या नश्ट नहीं कर सकता अपना विश्वास जीवित रखें, मैं आप पर धेर सारा आशिरवाद बरसाने के कगार पर हूँ मुझे अच्छी तरह पता है कि आपकी मेडिकल रिपोर्ट क्या कहती है, मुझे ठीक ठीक पता है कि आपकी वित्तिय स्थिती कैसी दिखती है, मैं उन चुनोतियों और विरोधों को देख रहा हूँ, जिनका आप सामना कर रहे हैं, मैं आपके सपनों की विशालता को समझत हूँ और ध्यान से सुनता हूँ, मैं आपको निराश नहीं करूंगा, भगवान की महानता कल आपके सामने आने वाली किसी भी चुनोती से कहीं अधिक है, यहां तक कि जब आप सोते हैं, तब भी उसकी योजनाएं आपके लाब के लिए सामने आ रही होती हैं, सकारात्मक् अगर भगवान राजा हैं और आप बच्चे हैं तो यह समझना आसान है, कि भगवान ने आपके राज्य में विरासत की बात क्यूं की? आप सच्मुच रॉयल्टी के सदस्य हैं, इस आगामी सप्ताहांत में जो भी हो, याद रखें कि भगवान की शक्ती आपके सभी परी भगवान को सौप दे, उसके हाथ उन सभी को पकड़ सकते हैं, तेरे मूलपुरुष दाउद का भगवान यो कहते हैं, मैंने तेरी पूजा सुनी और तेरे आसु देखे हैं, मैं चंगा करूंगा, भाग्यशाली संख्या 222 विश्वास रखें, भगवान आपके दर्द को खुशी में बदल देंगे, और विशेश दर्वाजे, और अवसर आपके लिए खुलेंगे, आपका भविश्य इतना असाधारण है, कि यह मानविया कल्पना से परे है, इस पर दावा करने के लिए 222 टाइप करें, महादेव जी का आशीरवाद प्राप्त करने के लिए हर हर महादेव टाइप करें, दैनिक महादेव जी संदेशों के लिए हमारे चैनल गौड इस को सब्सक्राइब करें, और आने वाले विडियो नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को भी दबाएं, इसे आगे देखी, इस संदेश में कुछ ऐसा है, जो आपकी जीवन में प् जरंदाज ना करें